नमस्कार, आज हम P.V. Shelley की कविता Ode to the West Wind को पढ़ेंगे, चले प्रारम करते हैं O wild west wind, thou breath of autumn's being, thou from whose unseen presence the leaves dead are driven like ghosts from an enchanter fleeing O wild west wind, देखिए पहली ही line में figure of speech है, alliteration आप जानते हैं, जब कोई sound repeat होती है, तो वहाँ figure of speech alliteration होता है तो यहाँ wild west wind, sound repeat हो रही है, यह alliteration है O wild, wild means uncontrolled, यानि आप पढ़ते हैं wild animals, domestic animals तो जो wild animals होते हैं, जंगली जानवर, उनको control नहीं किया जा सकता और domestic animals, जिनको control कर सकते हैं हम तो जो west wind है, जो पश्चिमी हवा है, वो है wild, uncontrolled, ओ wild west wind अरे, अनियंत्रित, west wind, पश्चिमी हवा, दाव, दाव means you, तुम breath of autumn's being, breath सांस होती है, of autumn's being, autumn पत्ज़र, being का मतलब अस्तित्व या शरीर तो autumn यदि एक व्यक्ति है, यहां देखिए कि personification है, autumn एक capital से लिखा हुआ है और personification में, जो जिस चीज़ का personification किया जाता है, वो capital से लिखा जाता है autumn's being, जैसे कि एक व्यक्ति की सांस होती है, वैसे ही जो autumn है, जो पत्ज़र है, उसके शरीर की सांस है west wind, दाव means you, breath of autumn's being, so you are the breath of the body of autumn यनी पत्ज़र के शरीर की सांस हो तुम, और पत्ज़र को एक अच्छा मौसम नहीं माना जाता है जो बसंत है, spring season है, उसकी सभी तारीफ करते हैं, और सभी उसको चाहते हैं, लेकिन पत्ज़र को नहीं चाहते जबकि आपने कीट्स की point बढ़ी थी, मेरे साथ पढ़ी थी, उसमें autumn की खुबसूरती दिखाई थी, पत्ज़र की खुबसूरती दिखाई थी, और यहां भी आप देखेंगे, कि autumn, यानी पत्ज़र के दोरान जो हवा चलती है, west wind, उसकी खुबसूरती आप यहां देखे autumn's mean thou means you, from whose unseen presence, from whose, जिसके के, unseen presence, unseen means invisible, जो के नहीं देखी जा सकती, अन देखी, presents, उपस्थिती, the leaves dead, यानी, dead leaves, मरी हुई पत्तियां, सूखी हुई पत्तियां, तो thou from whose unseen presence, तुम जिसकी के, अन देखी उपस्थिती से, the leaves dead, मरी हुई पत्तियां, या सूखी हुई पत्तियां, are driven, यानी के, ले जाई जाती हैं, खीची जाती हैं, फैकी जाती हैं, like ghosts, भूतों की तर है, from an enchanter fleeing, जैसे कि भूत भागते हैं, from से an enchanter means magician, fleeing means running away, यानी, जैसे एक magician की उपस्थिती से भूत भागते हैं, वैसे ही, पत्तियां, तुम्हारी unseen presence से भागती हैं, yellow and black and pale, तो ये जो dead leaves हैं, किस तरीके की होती हैं, yellow, pilly and black, और काली and pale, और pilly, यानी, एक तो हलका पीला होता है, एक गहरा पीला होता है, and hectic red, hectic, यानी, जैसे कि बुखार आ गया हो, जब हमें बुखार आ जाता है, तो लाल हो जाता है ना, हमारे चेहरे का रंग, शरीर का रंग, तो वैसे ही लाल रंग की, hectic red, यानी, feverish red, pestilence, stricken multitudes, pestilence means an epidemic, यानी, एक disease, stricken, यानी, पीडित, किसी बीमारी से पीडित, multitudes, multitudes means crowds, भीड, बहुत सारे लोग, जैसे कि किसी भयंकर बीमारी से पीडित, बहुत सारे लोग भाग रहे हों, इधर से उधर ऐसे ही dead leaves भागती हैं, ऐसे ही तो जब बीमार वेक्ती होता है, तो उसका भी तो रंग ऐसा ही हो जाता है, yellow, black, pale, तो ऐसे ही ये पत्तियां उसी तरीके की दिखती हैं, जैसे कि बीमारी से पीडित, लोग भाग रहे हों, pestilence, stricken, multitudes, बीमारी से पीडित, भीड, ओ दाव, अरे तुम, who chariotist, who, जो के chariotist, means carries, ले जाती हो, तुम, जो के ले जाती हो, to their dark, wintery bed, कहां ले जाती हो, to their, means, उनके dark, अंधेरे, wintery, means, cold, thंडे, bed, बिस्तरों पर, उनके अंधेरे, थंडे, बिस्तरों की ओर ले जाती हो, किसको ले जाती हो, the winged seeds, पंखों वाले बीजों को, आपने देखा होगा, कि कुछ seeds ऐसे होते हैं, कुछ बीज ऐसे होते हैं, जिनके के पंख होते हैं, और वो उड़ते हुए चले जाते हैं, मीलों दूर, तो the winged seeds, पंखों वाले बीजों को, where, जहां पर के, कहां पर, in their dark wintery bed, अपने अंधेरे, थंडे विस्तरों पर, where, जहां they lie, वो लेटे रहते हैं, cold and low, cold, ठंडे and low और नीचे, यानि जमीन के अंदर, हवा क्या है, आपने साथ बीजों को उड़ा ले जाती है, और जहां वो गिरते हैं, वहां जमीन में दफन हो जाते हैं, मिट्टी के अंदर, और वहां पर लेटे रहते हैं, each like a corpse, each means प्रत्येक, like a corpse, corpse means dead body, एक dead body की तर है, एक शब की तर है, एक लाश की तर है, हर वीज कैसे लेटा रहता है, like a corpse, एक मृत शरीर की तर है, within its grave, जैसे के एक dead body, एक मृत शरीर, within अंदर, its अपनी grave, कब्र के अंदर, लेटा हुआ हो, वैसे ही ये बीज, जमीन के अंदर, लेटे रहते हैं, और कब तक लेटे रहते हैं, until thine as your sister, until, जब तक के, दाइन means your, तुम्हारी, as your sister, as your sister कहा गया है, east wind को, जो के spring season में चलती है, बसंत रितु में चलती है, तो as your, मतलब होता है, हलका नीला रंग, जो के आस्मान का रंग है, sky blue color, as your sister, तुम्हारी नीली बेहन, यानि के, जो बसंत की हवा है, तुम्हारी बेहन, जो के बसंती हवा है, of the spring, यानि बसंत की, shell blow, वो बजायेगी, her clarion, अपना clarion, यानि के, शंक, trumpet, इंगलिश में आप कह सकते हैं, her clarion, her trumpet, her pipe, over the dreaming earth, over, उपर, the dreaming earth, सपना देखती हुई धर्टी के उपर, धर्टी जैसे मानों के सो जाती है, winter season में, सारी काइनात, यूरोप में, ऐसा लगता है, जैसे के, सो जाती है, सपना देख रही हो, ना तो चिडियां चह चाहती हैं, ना कोई शोरगुल होता है, ना पक्षी बाहर दिखते हैं, ना पेड़ पोधे फलते फूलते हैं, ना वो जूमते हैं, तो ऐसा लगता है, जैसे सब कुछ सो गया हो, धर्टी मानों सो गई हो, और वो सपना देख रही हो, तो उस नींद से, उस सपने से, धर्टी को कौन जगाता है, as your sister, इसकी, west wind की, as your sister, यानी की बसंत की हवा, हमारी धर्टी जैसे जग जाती है, फूल खिलने लगते हैं, चिडियां चेह जहाने लगती हैं, तो हर क्लेरियन ओवर दर्डीमिंग अर्थ, जब बसंत की हवा, जब east wind will blow its trumpet, यानी अपना शंखनाद करेगी ओवर दर्डीमिंग अर्थ, सपना देखती हुई धर्टी पर, अब यह देखिए, यह तो ब्रेकेट के अंदर है, तो जो हमारा सेंटेंस पूरा होगा वो, and fill with living hues and odors, plain and ill, तो सेंटेंस यह है और यह बीच में तो इसका अर्थ अलग निकालेंगे, and fill with living hues, and fill और भर देगी, with living hues, living सजी, lively, hues means colors, hue means color, hues and odors, odors means smell, fragrance, तो यहनी सजीव, रंगों से और खुश्बूओं से भर देगी, plain and hill, plain means मैदान, hill means पहाडिया, तो मैदानों को और पहाडियों को सजीव, रंगों से और खुश्बूओं से भर देगी, कौन, वसंद की हवा, अब इसको देख लेते हैं, जो bracket में था बीच में, driving sweet birds like flocks to feed in air, driving means ले जाना, sweet birds, मीठी, यानि सुगंधित, fragrant, birds means कलिया, सुगंधित कलियों को like flocks, flock होते हैं, जुन्ड, जानवरों के जुन्ड, जानवरों के जुन्डों की तरह, to feed, जैसे जानवरों के जुन्ड को, भेडबकरियों के जुन्ड को हम चराने ले जाते हैं, हम क्या जो भी पालते हैं, वो चराने ले जाते हैं, to feed means चराने के लिए, इन्दा एर हवा में तो अपने साथ हवा उड़ा के ऐसे ले जाती है sweet birds को यानी खुश्बुदार कलियों को अपने साथ ऐसे उड़ा के ले जा रहती है जैसे के भेडबकरियों को चराने के लिए ले जाया जाता है wild spirit फिर से उसने wild बोला wild मैंने आपको बताया था that cannot be controlled, uncontrolled तो wild spirit, spirit होती है आत्मा यानि अनियंत्रित आत्मा, आजाद आत्मा, स्वतंत्र आत्मा which art moving everywhere, which जो के art मतलब आर, A-R-E-R उसको old English में art लेखा जाता है moving, घूमती रहती है everywhere, हर जगे भही वो wild है तभी तो घूमती रहती है अगर वो controlled होती या domesticated होती तो वो ऐसे हर जगे नहीं घूम सकती थी क्योंकि वो wild है, wild spirit है, आजाद है इसी दिये वो which art moving everywhere so it is free, it can move anywhere which art moving everywhere destroyer and preserver अब देखिए, ये हुआ oxymoron यानि दोनों चीज़ें एक साथ बोली गई है एक ही चीज़ को, यानि wild west wind को उसने destroyer भी बोला और preserver भी बोला destroyer कौन होता है, विनाश करता one who destructs और preserver, one who preserves, जो के सुरक्षित करता है तो एक ही entity, एक ही व्यक्ति, एक ही चीज़ एक बार में विनाश करता भी है और सुरक्षित करता भी है, वो कैसे देखिए, जो पीली पत्तियां है, जो dead leaves है उनको वो पेड से हटाती है और अपने साथ उड़ा ले जाती है, मिट्टी में मिला देती है और उनको नश्ट कर देती है, समाप्त कर देती है यानि एक चीज़ को वो खतम कर रही है एक life था जिसको वो खतम कर रही है life तो उसमें उलड़ी खतम हो चुका, जब पत्तियां पीली हो गई तो वो dead हो गई और उनको पूरी तरीके से नश्ट किया west wind ने, तो destroyer and preserver तो preserver वो कैसे है, अभी आपने पढ़ा कि वो बीजों को अपने साथ उड़ा कर ले जाती है और उन बीजों को कहां डाल देती है देखिए आपने ये अभी पढ़ा था who chariot is to their dark wintery bed the winged seeds तो बीजों को अपने साथ ले जाकर मिटी में दबा देती है और उनको सुरक्षत कर देती है जिन में से new life नया जीवन फिर से pressed footed होता है फिर से निकलता है here oh here सुनो अरे सुनो तो ये तो था explanation एक बार इसको फिर से analyze कर लेते हैं इसकी literary devices देख लेते हैं क्या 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 literary devices पोईट नहीं यूज की है तो पहली बात तो ये कि ये जो इस्टेंजा है फ़र्स इस्टेंजा west wind की पावर दिखाता है अर्थ पर कि अर्थ पर west wind क्या क्या करती है और अभी आप आगे जब पढ़ेंगे next इस्टेंजा पढ़ेंगे तो second इस्टेंजा में poet बताएगा कि sky में यानि आकाश में west wind क्या क्या काम करती है उसकी क्या पावर है तो देखिए tree devices देख लीजे एक बर ये मैंने आपको पहली बताए कि o wild west wind यहाँ पर alliteration है wild west wind sound repeat हो रही है w की तो एक तो यहाँ alliteration है alliteration के साथ-साथ यहाँ एक और figure of speech है जिसको apostrophe बोलते हैं apostrophe में किसी भी dead object को किसी भी lifeless thing को किसी भी मृत विक्ती को या फिर किसी अनुपस्थित विक्ती को directly address किया जाता है तो यहाँ पर poet west wind को directly address कर रहा है जैसे कि वो कोई इनसान हो उसके सामने खड़ा हुआ तो यहाँ पर figure of speech apostrophe भी है और breath of autumn's being यह मैंने आप बताया था कि उसने ऐसा दिखाया है जैसे कि autumn एक person है और उसकी सांस है west wind तो यहाँ personification हुआ autumn का फिर second line में आप देखेंगे presents the leaves dead from whose unseen presents the leaves dead जबकि आप normally sentence लिखते हैं और adjective लगाते हैं तो dead leaves लिखते हैं dead को पहले लगाते हैं leaves से अब लेकिन यहाँ पर point ने dead को बाद में रखा leaves को पहले रखा तो यह figure of speech हुआ inversion फिर third line में है like ghosts तो जहाँ so like as word यूज होते हैं comparison के लिए तो वहाँ पर figure of speech सिमिली होता है गोस्ट के साथ compare किया लीव्स को कि इसके बाद आप आप आईए यहाँ कि इच लाइक का कॉप्स फिर से यहाँ पर सिमिली है इस लाइन में भी कि आप इसमें भी personification बोल सकते पैस्टिलेंस इस्टिकन मल्टिट्यूट्स ऐसा लग रहा है जैसे कि किसी बीमारी से पीडित इंसान हो बीमारी से पीडित लोग हो तो यहाँ भी पत्तियों को ऐसा दिखाया गया जैसे बीमारी से पीडित लोग हो तो यहाँ भी आप personification कह सकते हैं इसको भी then आप देखिए कि इसमें then sister of the azure then as your sister of the spring shall blow her clarion तो तुम्हारी as your sister जो तुम्हारी बहन है बसंती हवा वो अपना clarion बजाएगी अपना शंक नाद करेगी अपना trumpet बजाएगी तो trumpet बजाना या शंक बजाना ये किसी व्यक्ति का ही काम होता है person का काम होता है लेकिन यहाँ वसंत की हवा को as a person treat किया गया है वो आकर शंक नाद करेगी तो यहाँ भी figure of speech personification है birds like flocks यहाँ फिर से simili है और यह जो destroyer and preserver है मैंने आपको बताया था यहाँ पर oxymoron है आप इसको paradox भी कह सकते है साथी इसमें personification भी है क्योंकि destroyer और preserver एक तो दोनों ही capital से लिखे हो है और दोनों ही एक व्यक्ति का काम होता है एक व्यक्ति विनाश करता होता है एक व्यक्ति प्रिजर्वर होता है तो इसको personify किया गया है west wind को यहाँ पर rhyme scheme यदि आप देखें assistance आगे तो देखें यह rhyme scheme है being a कहेंगे हम इसको dead b fleeing फिर से a being और fleeing यह आपस में rhyme कर रहे हैं तो दोनों की rhyme scheme इनकी a हुई लेकिन dead अलग है तो इसकी rhyme scheme b हुई तो first three lines की a, b, a next three lines में क्या हुआ यह जो b था dead यह यहाँ फिर से आगया red और bad dead, red, bad तो यह b, beef यहाँ पर आगया लेकिन दाव अलग है तो हम इसको नाम देंगे c, तो b, c, b next three lines देखिए कि low यह दाव से rhyme कर रहा है तो c, यहाँ पर फिर से repeat हुआ, c, low और blow दाव, low, blow और लेकिन until यहाँ पर अलग है तो हम इसको बोलेंगे d, c, d, c फिर यहाँ पर देखिए fill, fill किस साथ rhyme कर रहा है, until के साथ until, fill और यह hill तो यह d हो गया और यह भी d हुआ, लेकिन air लग है, तो इसको हम कहेंगे e फिर यहाँ पर देखते हैं, last में यह एक couplet की तरह है, everywhere here, लेकिन यह air के साथ rhyme कर रहा है, तो यह भी e है, और यहाँ फिर से e और e है तो इस तरीके से यह इस स्टेंजा का analysis complete हुआ अब हम चलते हैं, second स्टेंजा पर second स्टेंजा आपर, जैसा कि मैंने कहा था poet आपको बताएगा कि what is the power of west wind in the sky आकाश में उसकी क्या power है आकाश में वो क्या करती है दिखते हैं thou on whose stream mid the steep sky's commotion loose clouds like earth's decaying leaves are shed shook from the tangled bows of heaven and ocean thou means tum, you on whose stream whose, जिसकी के stream धारा जिसकी धारा पर mid means मध्य, बीच में amid या midest the steep skies commotion steep यनि जिसमें slope होता है धालू sky, आकाश, कमोशन कमोशन होती है हलचल या शोर यनि आकाश के बीच में शोर करते हुए धाराएं जहां भी बहती हैं वहाँ शोर करती हैं तो आकाश के जो धाल है वहाँ पर शोर करते हुए mid the steep skies कमोशन बीच आकाश में बीच धालू आकाश में शोर करते हुए हलचल करते हुए loose clouds loose मींस बिखरे हुए clouds बादल like की तर है earth धर्ती के decaying नश्ट होते हुए leaves पत्ते are shed मींस गिरते हैं यानि जैसे धर्ती पर decaying leaves, dying leaves dead leaves गिरती हैं वैसे ही वहाँ आकाश में कौन गिरता है loose clouds बिखरे हुए बादल shook from the tangled boughs of heaven and ocean shook shake की second form है shook SHK शेक मींस हिलना, गिरना और उसकी second form है shook third form shaken shook from the tangled tangled means उल्जे हुए boughs लताएं आपने देखा होगा टहनियां लताएं आपस में उलज जाती हैं और जब टहनियां उलजती हैं और साथ में हवा चलती है तो पत्तियां गिरती हैं वैसे ही ये जो बादल गिर रहे हैं वो पत्तियों की तरह गिर रहे हैं और टहनियां कौन हैं? boughs of heaven and ocean एक तो heaven है आकाश है दूसरा ocean है महासागर है तो ये दो टहनियां हैं ये दो पेड हैं जिनकी टहनियां आपस में उलज रही हैं और उन उलजी हुई टहनियों से क्या गिर रहा है? पत्तियों की तरह बादल गिर रहे हैं क्या खुबसूरत तस्वीर है देखिए angels of rain and lightning और वो जो बादल गिर रहे हैं वो दूसरी और कैसे लग रहे हैं? एक तो उसने संग्या दी उनको decaying leaves की और दूसरा उनका जो रूप है कैसे दिख रहे हैं? angels, देवदूत angels के बारे में यह कहा जाता है कि वो white color के होते हैं सफेद रंग के होते हैं चमकते हुए होते हैं तो angels of rain and lightning देवदूत, rain, बरसात के and lightning और बिजली के there are spread वहाँ फैले हुए है on the blue surface नीली सतह पर of dine तुम्हारे airy surge airy, हवाई surge उठान तुम्हारे हवाई उठान पर फैले हुए हैं कैसे फैले हुए हैं like the bright hair bright चमकते हुए hair, बाल चमकते हुए बालों की तरह uplifted जो की उपर उठे हुए हैं from the head सिर से किसके सिर से of some fierce minute of some किसी fierce भयानक डरावनी मीनेड ये मीनेड क्या है भई ये है युनान में एक देवता है शराब का देवता जिसका नाम है डियोनिसस डियोनिसस की पूजा करने वाली जो पुजारने हैं अब भई शराब के देवता की पुजारने भी तो रही हैं वह जब नशे में होती हैं उन पर जब डियोनिसस का जादू सर्चड़के उनके बोलता है तो वह पागलों की तरह नास्ती फिरती है और उनके बाल बिखरे हुए उड़ते जाते हैं और वह नास्ती जाती है उस पागल पन में उनके सामने जो भी आता है उसको वो चीर डालती है इसलिए उनको fierce बोला है बियानक बोला है अब आपनी उसमेड उपर उठे हुए हो Like the bright hair uplifted from the head of some fierce man Even from the dim verge Even यहां तक के From से कहां से Dim धुंदला वर्ज किनारा धुंदले किनारे से Of the horizon Horizon होता है cities जहां धर्ती और आकाश का मिलन होता है वो horizon होता है वो cities होता है तो cities का वो dim verge वो धुंदला किनारा हमको एकदम से दिखता नहीं न कि कहां exactly जाकर मिल रहे हैं हम आप छट पर कड़े हो जाईए तो आपको ऐसा लगेगा कि कहीं दूर जाकर धर्ती और आकाश मिल रहे हैं वो horizon है तो dim verge of the horizon to the zenith side zenith side आकाश की उँचाई आकाश की चोटी zenith होती है चोटी यानि आकाश की उँची चोटी तक the locks of the approaching storm locks लटें बालों की लटें of the approaching approaching आता हुआ storm तूफान देखिए तूफान भी यहां ऐसे आ रहा है यहां एक व्यक्ती के रूप में आ रहा है जिसकी लटें उपर उठी हुई है जो जो काले काले बादल घिर के आ रहे हैं वो ऐसे देख रहे हैं जैसे कि लटें हों आते हुए तूफान की दाओ तुम दर्ज शोगीत डर्ज क्या होता है अब जब मृत्यूगीत गाया जा रहा है तो कोई मर भी तो रहा होगा आप कौन मर रहा है अफ दाओ डाओं इयर मरते हुए साल का तुम शोगीत हो मृत्यूगीत हो मरते हुए साल का साल कैसे मर रहा है आपको मालू है सर्दी का मौसम जब आता है यह धलती हुई रात विल बी बनेगी दोम गुमबद ओफ दे वास्ट सेपलकर वास्ट विशाल सेपलकर क्या होता है? मकवरा जैसे ताजमेहले एक मकवरा है किसी की मृत्यू हुई है किसी को वहाँ दफनाया गया है तो वहाँ वो विशाल मकवरा बना है सिकंद्रा है वहाँ पर अकवर को दफनाया गया है उसके उपर विशाल मकवरा बना हुआ है और डोम होता है गुमबद जो ताजमेहल का उपर का विशाल गुमबद है ऐसे ही सिकंद्रा का विशाल गुमबद है तो वो गुम्बद कौन बनेगा This closing night ये धलती हुई रात उस विशाल मकवरे का गुम्बद बनेगी Vaulted with all thy congregated might Vaulted यानी जिसके कंगूरे होंगे जिसकी मिनारे होंगी जिसके आर्क होंगे क्या with all thy congregated might congregated होती है संगठित might शक्ति तुम्हारी संपूर्ण शक्ति से उसके कंगूरे बनेंगे उसकी मिनारे बनेंगे और वो शक्ति किसकी होगी of vapors भाब की from whose solid atmosphere from whose जिसके solid atmosphere वातावरण से from whose solid atmosphere जिसके ठोस वातावरण से black rain and fire and hail will burst black rain काली काली बरसाथ बरसाथ तो वैसे काली नहीं होती जो पानी आता है वो तो काला नहीं होता लेकिन जो बादल होते हैं वो काले काले होते हैं पानी से लदे हुए and fire और अगनी अगनी क्या है lightning जो तरित होती है जो विद्यूत होती है चमकती है वो fire and hail hail क्या होते हैं जो ओले गिरते हैं बर्फ गिरती है will burst foot पड़ेगी oh here अरे सुनो एक वार इस स्टेंजा की literary devices देख लेते हैं वैसे तो हर line में आपको एक word picture मिलेगी एक word image मिलेगी तो अब जैसे की on whose stream अब हवा की stream हवा की धारा आपने नदी की धारा देखी है समुद्र की धारा देखी लेकिन हवा की धारा यह अपने आप में एक word picture है और यहां देखिए loose clouds like earth decaying leaves यहां पर simili है और यह like the bright hair uplifted यहां भी simili है minute इसके बारे में मैंने आपको बताया यह mythological reference है और जहां तक rhyme scheme है तो यह वही rhyme scheme है जो के first system अंजा में थी ABA, BCB, CDC तो यह जो rhyme scheme है इसको terza rima बोलते हैं और इस rhyme scheme को सबसे पहले Dante Allegri जो के एक italian poet है उन्होंने यूज किया था नाम याद रखेगा italian poet Dante जिनकी divine comedy सबसे ज़्यादा फेमस है उन्होंने इसको सबसे पहले यूज किया था इस rhyme scheme को terza rima को उसके बाद आप देखेंगे of the dying year यहाँ फिर से personification है मरता हुआ साल तो ऐसे डेस्क्राइब किया है जैसे कि कोई इंसान हो कोई person हो जो के मर रहा है अब हम आते हैं third distance पर third distance पर आप देखेंगे कि west wind की power ocean में क्या है अभी आपने देखा धरती पर first distance आमे आकाश में उसकी power देखी second distance आमे अब third distance आमे आप देखेंगे power of the west wind in the ocean महा सागरों में उसकी power क्या है thou तुम who did us waken who जिसने के did us waken जगा दिया from his summer dreams उसके गर्मी के सपनों से गर्मी का मौसम जो होता है वो बड़ा सुहावना होता है Europeans के लिए तो जैसे गर्मी के दिनों में महा सागर सपने देख रहा था तो उसको जगा दिया from his summer dreams उसके गर्मी के सपनों से और इस लाइन में देखिए personification है क्योंकि किसको जगाया है the blue Mediterranean नीले भूमध्य सागर को तो नीले भूमध्य सागर को ऐसे treat किया है पोईट ने जैसे कि वो एक person हो जो कि सो रहा है और सपने देख रहा है तो यहाँ figure of speech personification है where he lay जहाँ वो लेटा हुआ था लल्ड लल एक वर्व है जिसका मत्रब होता है लोरी गाकर सुलाना जिसको कि लोरी गाकर सुलाया गया था by the coil of his crystalline streams by the coil coil डोडियां होती है जैसे कि पालने की डोडियां हो जिनमें वो जूला जूल रहा हो उसके लोरी गाकर सुलाया गया हो by the coil of his crystalline crystalline एक्दम चमकती हुई धाराएं साफ सुत्री crystal clear धाराएं streams means धाराएं crystalline streams साफ सुत्री धाराएं जो नदियों की धाराएं आकर समुद्र में मिलती हैं उन्होंने जैसे उसे लोरी गाकर सुला दिया हो कहां beside beside means करीब किसके करीब और pumice aisle pumice aisle aisle होता है दीप और pumice कैसा दीप जो के जौला मुखी के लावा से बना हुआ जौला मुखी फटते रहते हैं समुद्र में और उनसे जो लावा निकलता है उससे वहाँ पर दीप बन जाते हैं तो beside a pumice aisle एक जौला मुखी दीप के करीब पास इन बेज बे ये जो बे है ये इटेली के नेपलस में एक शहर है और ये ये बाई बे है इसका मतलब होता है खाड़ी जैसे हमारे भारत के नीचे है बंगाल की खाड़ी है तो वैसे ही बेज बे यानि बे की खाड़ी and saw और देखा in sleep अपनी नीद में old palaces and towers और अपनी नीद में अपने सपने में वो blue Mediterranean भूमद्य नीला सागर क्या देख रहा था old palaces पुराने महल and towers और मिनारें quavering कापती हुई within the waves नदिया मतलब लहरों के अंदर waves लहरों के अंदर waves intense day दे तो दिन होता है और intense यानि जब तेज रोष्णी हो धूप निकली हो सूरज निकला हुआ हो तो तेज रोष्णी होती है उस तेज रोष्णी में जो च्छाया पड़ती है महलों की मिनारों की समुद्र में और लहरों के साथ वो quavering कापती हुई दिखती है आप खुद भी देखिए कभी तालाब में देखिए या नदी में देखिए अपना ही अक्स देखिए आप और जो लहरे हिलती है तो उसके सासा तैसा लगता है जैसे हमारा अक्स हमारी तस्वीर हिल रही है कुई वरह कापती हुई हिलती हुई दिखती है तो यह बड़ी खुबसूरत एक शब्दों से बनाई हुई तस्वीर है जो आप यहां पर देख सकते हैं वर्ड इमेज आप जब लिटररी डिवाइसेज इस स्टेंज़ा की लिखेंगे एक्स्प्लेनेशन करेंगे और लिटररी डिवाइसेज लिखेंगे तो यहां इसको लिखेंगा कि दिस इस ब्यूटिफुल वर्ड इमेज और यहां पर लिखेंगा दिस इन एक्सांपल ऑफ परसॉनिफिकेशन जब आप एक्स्प्लेनेशन के साथ लिटररी डिवाइसेज भी लिखते हैं तो एक्जामिनर आपको अच्छे मांक्स देता है तो लिटररी डिवाइसेज ज़रूर लिखेंगा ओल ओवर्ग्रोन विद एज्योर मौस एंड फ्लार्स ओल यानि सभी कौन सभी ये जो ओल्ड पेलेसेज एंड टावर्ज जिनकी अक्स दिखाई दे रहे हैं जिनकी हिलती हुई कापती हुई तसवीरें दिखाई दे रही हैं वो सारे ओवर्ग्रोन उनके ऊपर उगे हुए हैं उनस भी के ऊपर उगे हुए हैं क्या चीज़ पुरानी इमारतें पुराने किले देखिए पुराने महलों को देखिए उन पर काई जम जाती है एंड फ्लार्स और फूल अब यह जो काई है यह जो फूल है यह दो संभावनाएं हैं इनकी कि एक तो समुद्र के अंदर जहां पर तस्वीरें दिख रही हैं वहां पर यह पत्वार होता है समुद्र के अंदर भी तो वनस्पती होती है और फूल भी छills हो दूसरा जब पुरानी हो जाती हैं बिल्डेंग्स इमारतें पुरानी हो जाती still एक पर पीरी बिल्ड पूर निंडरे लगते हैं तो दोनों समेह समभावनाएं इस तस्वीर में So sweet, इतने मधुर, इतने मीठे, इतने प्यारे, इतने खुपसूरत, कितने? The sense faints, sense हमारी जो इंद्रिया है, आखे, नाख, कान, तो जो sense है, चाहे आखे देखते हुए, या क्योंकि flowers हैं, उनकी खुश्बो आ रही है, तो उनको सूंगते हुए, हमारी नाख, faint, faint का मतलब होता है, बेहोश हो जाना, मदखोश हो जाना, कि जो इंद्रिया हैं, वो मदखोश हो रही हैं, बेहोश हो रही हैं, picturing them, उनकी तस्वीर बनाते हुए, उनकी तस्वीर को देखते हुए, अब यह जो एक्जामपल है, सेंस्योस्नेस का एक्जामपल है, यह आपको कीर्स में ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ भी कोई कम नहीं है, सेंस्योस्नेस है, कि जो चीजां दिखाई दे रही हैं, उनकी तस्वीर से हमारी इंद्रियां, यानि कभी की इंद्रियां, पोईट की इंद्रियां, मदखोश हो रही हैं, बेहोश हो रही हैं, और इसको पढ़कर हमें भी महसूस हो रहा है, कि जैसे हम उन तस्वीरों को अ यह तस्वीर को बनाते हुए, देखते हुए दाओ, तुम, for whose path, जिसके के रास्ते के लिए whose जिसके path means रास्ता, जिसके रास्ते के लिए the Atlantic's level powers Atlantic महासागर है, आप परजित है level है समतल, यानि शान्त जल powers, शक्तियां, यहनि Atlantic महासागर का जो समतल जल है, जो सतह है जो कि शान्त जल है Atlantic महासागर का cleave themselves, cleave होता है बीच में से चीर देना तो वो अपने आपको चीर देता है शान्त पानी, समतल पानी अपने आपको चीर देता है into chasms, chasms होता है दर्रे तो वो चीर कर अपने आपको अपनी चाती को चीर कर दर्ले बना देता है तुम्हारा रास्ता तैयार करने के लिए क्या खुपसूरत तस्वीर है और क्या description है While far below, while जबकि far below, बहुत नीचे The sea blooms, समुद्री फूल, समुद्री पौधे, समुद्री वनस्पती And the oozy words, oozy चिकने क्योंकि समुद्र के अंदर है वहाँ हमेशा पानी रहता है, वो जल के अंदर रहते हैं तो वो इसलिए चिकने है Oozy words, जंगल, यानि समुद्र के अंदर जो वनस्पती है वहाँ भी बहुत सारे पेड़ पौधे है Which we are, जो के रखते हैं समुद्र के जंगल, समुद्र के अंदर जो वनस्पती है वो रखते है The sapless folies Sapless, यानि उनमें juice नहीं होता है जैसे हमारे जो पेड़ पौधे हैं जो धर्टी के ऊपर पेड़ पौधे हैं वो समुद्र के अंदर की वनस्पती में नहीं होता इसलिए पौईट ने उनको कहा है Sapless, यानि juice रहित रस रहित, रस हीन Sapless, folies, folies पते वनस्पती, off the ocean समुद्र की, no पहचानते हैं, जानते हैं तुम्हारी आवाज को यानि जब तुम चलती होते जी से तो वो तुम्हारी आवाज को पहचानते हैं और and, or suddenly, अचानक grow, grey पीले पड़ जाते हैं सफेद पड़ जाते हैं with fear, डर से तुम्हारी आवाज सुनते ही वो डर से पीले पड़ जाते हैं and tremble और काँ अपने लगते हैं and despoil themselves despoil अब विनाश कर लेते हैं themselves अपने आपका खुद ही अपना विनाश कर लेते हैं oh here अरे सुनो इस स्टेंजा की भी राय में स्कीम वही है जो फर्स्ट और सेक्ड इस्टेंजा की थी अब हम आगे बढ़ते हैं फर्स इस्टेंजा देखिए if I were a dead leaf thou mightest wear if यदि I were में होता a dead leaf एक मृत पत्ती देखिए आई के साथ वर आया है क्यों आया है आई के साथ तो वह आता है लेकिन जब ऐसी situation होती है जहां किसी चीज़ की कलतना की जाती है जो कि नहीं है यदि में एक सूखी हुई पत्ती होता तो ये एक imaginary situation है तो इसलिए यहां पर I के साथ वर आया है if I were a dead leaf यदि में एक सूखी हुई पत्ती होता दाव तुम mightest beer अपने साथ उडाल के ले जा सकती थी ये जो est लगा है old english में लगता है mightest मतलब might beer मींस ले जाना उडा ले जाना if I were यदि में होता a swift cloud एक तेजी से चलने वाला बादल swift मींस तीवर cloud बादल to fly उडने के लिए with the तो तुम्हारे साथ उड़ जाता a wave एक लहर होता यदि में एक लहर होता to paint half था beneath नीचे thy power तुम्हारी शक्ती यानि तुम्हारी शक्ती के नीचे half था जो लहरे होती है वो half थी हुई कांपती हुई दिखाई देती है जब तेज हवा चलती है तो आप देखिए पानी में लहरे उठती है जो के half थी हुई the impulse means आवेश को of thy strength तुम्हारी शक्ती के यानि तुम्हारी शक्ती से कांपता भले ही लेकिन तुम्हारी शक्ती का मैं भी एक भाग बन जाता and share भागिदार बन जाता the impulse आवेश का of thy strength तुम्हारी शक्ती के only केवल less थोड़ा साही कम free आजाद यानि केवल थोड़ा साही कम आजाद दैन दाव तुम्हें होता अगर ऐसा होता तुम्हें तुम्हें थोड़ा साही कम आजाद होता oh uncontrollable यहां west wind को कहा है उसने uncontrollable controllable जिसको की नियंत्रित किया जा सकता है uncontrollable जिसको नियंत्रित नहीं किया जा सकता हो तो तुम जो के uncontrollable हो तुम जो के नियंत्रण से परे हो if even I were यदि मैं होता as in my boyhood जैसा कि मैं अपने बच्पन में था लड़क्पन में था and could be और हो पाता the comrade साथी of thy wanderings wander means ऐसे ही घूमना चहल कदमी करना घूमते फिरना आवारा गर्दी करना तो of thy wanderings तो तुम्हारी आवारा गर्दी तुम्हारी यूही घूमने फिरने में तुम्हारा साथी होता thy wanderings तुम्हारी चहल कदमी में तुम्हारा साथी होता over heaven आकाश में as then जैसा कि तब यानि तब का मतलब कब लड़कपन में हर लड़का हर लड़की जब बचपन होता है तो हम कितने आजाद होते हैं कितने स्वच्छंद होते हैं कोई चिंताएं नहीं होती कोई फिकर नहीं होती और बच्चों पर तो कानून भी लागू नहीं होते तो मस्ती करते हैं बच्चे तो as then तब ही when जब to out strip out strip का मतलब होता है पीछे छोड़ देना पीछे छोड़ कर आगे निकल जाना जब to out strip यानि पीछे छोड़ देना दाय तुम्हारी इसकाई आकाशिय स्पीड गती तुम्हारी आकाशिय गती को पीछे छोड़ देना scares मुश्किल से ही seemed प्रतीत होता था a vision एक सपना यानि तुम्हारी गती को पीछे छोड़ देना मुश्किल से ही एक सपना लगता था यानि ये संभव था मेरे लड़कपन में मेरे लिए ये संभव था I would never have मैं कभी नहीं करता स्ट्रिविन स्ट्राइव मीन्स कोशिश करना संघर्ष करना और उसकी सेकेंड फॉर्म है स्ट्रोव और थार्ड फॉर्म है स्ट्रिविन ये जो आपके सामने है तो मैं कभी कोशिश नहीं करता मैं कभी संघर्ष नहीं करता यदि मैं अपने उस लड़कपन में होता क्या कोशिश नहीं करता As thus इस प्रकार विद्दी तुमसे इन प्रेयर प्रार्थना में इन माय सोर नीड इन माय अपनी सोर मींस गहन नीड आवश्यक्ता में यानि जैसे कि मैं अब तुमसे प्रार्थना कर रहा हूं अपनी गेहन आवश्यक्ता में वैसे मैं बिलकुल प्रार्थना नहीं करता यदि मैं अपने लड़कपन में होता और वो क्या प्रार्थना कर रहा है ओ, lift me अरे मुझको उठा लो वैसे मैं से वो प्रार्थना कर रहा है अरे मुझको उठा लो as a wave, a leaf, a cloud as a wave एक लहर की तर है a leaf एक पत्ती की तर है a cloud एक बादल की तर है तो यहाँ पर simili भी है figure of a speech note कीजेगा मुझे एक लहर की तर है एक पत्ती की तर है एक बादल की तर है उठा लो जैसे उठा ले जाती है हवा अपने साथ लहरों को पत्तीयों को और बादलों को वैसे ही मुझे उठा लो I fall मैं गिर पड़ा हूं upon the thorns of life जीवन के कांटों पर I bleed मेरा रक्त बह रहा है मेरा खून बह रहा है a heavy weight एक भारी बोज ओफ आर्स घंटों का मतलब समय का समय के एक भारी बोज ने has changed जंजीरों से बांद दिया है and about और जुका दिया है one एक व्यक्ती को two like the जो इतना ज्यादा तुमारे जैसा था two इतना ज्यादा लाइक जैसा दी तुमारे तुमारे जैसा था tamedless tamedless का मतलब होता है पाल तु बनाना और tamedless जिसको पाल तु नहीं बनाया जासकता है यानि के आजाद wild and swift और तीवर fast जैसे के हवा होती है वैसा ही fast वैसा ही तेज वैसा ही तीवर and proud और proud means गर्व करने वाला घमंडी यानि अपनी ही दुन में रहने वाला तो मैं भी बिलकुल तुमारे जैसा था आजाद तीवर और घमंडी अब आते हैं लास इस्टेंज आपर क्योंकि इस्टेंज आज की राय में स्कीम वही चल रही है और जैसा कि मैंने आपको बताया जहां पर like so like as words used हो और दो दो डिफरेंट चीजों की comparison की जाए तो वहाँ पर similar है वो भी आप निकाल लेंगे literary devices जब लिखेंगे तो अब लास इस्टेंज आ देखिए make me मुझे बना लो die liar liar एक musical instrument होता है इसी liar से lyric बना है जो आप points पढ़ते हैं छोटी points होते हैं जहीं कि यह जो poem है यह भी एक lyric है तो make me die liar मुझे अपना liar बना लो वाद्ययंत्र बना लो अपना वाद्ययंत्र यानि संगीत यंत्रों से निकलता है वो वाद्ययंत्र या musical instruments कह जाते हैं तो liar एक musical instrument है आप कहिए कि मुझे अपनी बासुरी बना लो make me die liar मुझे अपनी वीना बना लो मुझे अपनी बासुरी बना लो even as the forest is जैसे कि तुम्हारे लिए जंगल है जंगल से होकर जब हवा गुजरती है सरसराती हुई तो एक music निकलता है पेड़ों के बीच से पत्तियों के बीच से जब हवा निकलती है सरसराहट करती हुई तो एक संगीत निकलता है तो उसी संगीत की ओर इशारा करते हुए पोईट कहता है कि जैसे जंगल को तुमने लायर बना रखा है अपना वादियंत्र बना रखा है अपना musical instrument बना रखा है वैसे ही मुझे भी बना लो make me thy liar even as the forest is जैसे जंगल तुम्हारा वादियंत्र है musical instrument है वैसे ही मुझे भी अपना लायर बना लो what if what if क्या हुआ यदि my leaves मेरी पतियां are falling गिर रही है like जैसे कि its own इसके अपने की भाती यानि जैसे कि जंगल की पतियां गिर रही है अब क्योंकि autumn season चल रहा है तो जंगल की पतियां गिर रही है its own किस के लिए का है जंगल के लिए तो इसके जैसा जो जंगल है यानि जैसे मेरी पतियां गिर रही है वैसे ही जंगल की पतियां भी गिर रही है the tumult of thy mighty harmonies the tumult tumult होता है short, noise, sound तो तेज आवाज, short, of thy तुमारे mighty, शक्तिशाली, ताकतवर harmonies धुनों का तुमारी ताकतवर धुनों की आवाज तुमारी ताकतवर धुनों का short will take, निकाल लेगा from both, दोनों से अब ये दोनों कौन है, poet और जंगल दोनों से निकाल लेगा a deep, एक गहरी, एक गहन autumnal, means पतज़ड की tone, आवाज, धुन sweet, जो कि मधुर होगी though, यद्यपी, insadness यानि दुख से भरी होगी अब दुख से भरी क्यों होगी? क्योंकि जो जंगल है, वहाँ तो पतज़ड आ रहा हुआ है और poet ने तो आपको पहले ही बताया पीवी शैली ने क्या बताया? कि वो जीवन के कांटों पर गिरा हुआ है और उसका खून बह रहा है तो भाई, जो कांटों पर गिरा हुआ हो और जिसका खून बह रहा हो उसमें से कैसी धुन निकलेगी? कैसी आवाज निकलेगी? दुख से भरी हुई, सैडनेस से भरी हुई, full of sorrow तो जो धुन निकलेगी जंगल में से और मुझमें से दोनों ही मधुर होंगी लेकिन दोनों ही दुख से भरी होंगी बी दाओ तुम बन जाओ fierce spirit भयानक आत्मा fierce भयानक spirit आत्मा my spirit मेरी आत्मा तुम जो कि भयानक आत्मा हो मेरी आत्मा बन जाओ बी दाओ मी तुम मुझ में समाजाओ बी दाओ मी तुम में बन जाओ मतलब तुम मुझे में समा जाओ, मेरे जैसी हो जाओ, या मुझे अपनी जैसा बना लो, impetuous one, impetuous कौन होता है, जो तुरंत काम करता है, यानि बिना सोचे समझे, आवेश में, आवेग में जो काम करता है, तो impetuous one, यानि आवेग पूर्ण बन जाओ, मेरे जैसी, या मुझे अपनी जैसा आवेग पूर्ण बना लो, drive, drive means ले जाना, फैला देना, तो ले जाओ, my, मेरे, dead thoughts, मृत विचारों को, मेरे मृत विचारों को ले जाओ, over the universe, पूरे ब्रह्मांड में, like, तेखिए फिर से से मिली है, तो जहाँ इस तरीके से comparison हो, तो वहाँ से मिली होता है, like, without leaves, without, मुर्जाई हुई, leaves, पत्तिया, मुर्जाई हुई पत्तियों की तरह, एक बात और धियान रखिएगा आप, कि जब दो different चीजों का comparison होता है, like, so, like, as लगा कर, तभी सिमिली होता है, अगर दो similar चीजों का comparison होगा, तो सिमिली नहीं होगा, जैसे कि आप कहें, my brother is like me, तो ये सिमिली नहीं है, भले ही like लगा हुआ है, ये simple comparison है, लेकिन जब दो different चीजों का comparison होता है, तब सिमिली होता है, अब यहाँ पर देखिए, उसने dead thoughts और leaves, दोनों different चीजों हैं, दोनों का comparison किया है, like withered leaves, मुर्जाई हुई पत्यों की तरह, मेरे विचारों को, मेरे मृत विचारों को ले जाओ, पूरे ब्रह्मान में फैला दो, like withered leaves, मुर्जाई हुई पत्यों की तरह, to quicken, quicken means तेजी से आगे बढ़ाना, तेजी से पैदा करना, a new birth, एक नया जन्म, एक नया जीवन, जब सूखी पत्यां उड़ती हैं, जब सूखी पत्यां हटती हैं, तब उनकी जगे नई कोपले निकलती हैं, नया जन्म होता है, और वो जो सूखी पत्यां हैं, वो नीचे गिरती हैं, उड़ती हैं, मिटी में मिलती हैं, गल जाती हैं और खाद का काम करती हैं, और जो खाद है वो नए जीवन को प्रोथसाहित करती है, नए जीवन को आगे बढ़ाती है, तो ऐसे ही मेरे dead thoughts को तुम ले जाओ, और जैसे सूखी पत्कियों को ले जाती हो, एक नए जीवन को जन देती हो, वैसे ही मेरे dead thoughts को ले जाकर, मेरे मित विचारों को ले जाकर, एक नए जीवन का आगाज करो like withered leaves मुर्जाई हुई पत्कियों की तरह to quicken शिग्रता से पहदा करने के लिए a new worth एक नए जीवन को and or by the incantation incantation क्या होता है मंतो चारण यानि जो मंतों का जाब किया जाता है जो चारण किया जाता है वो incantation होता है तो by the incantation of this verse incantation उचारण के द्वारा गीत के द्वारा गा कर जाब करके of this verse इस काव्य का इस कविता का scatter as from an un-extinguished hearth as जैसे के फिर से देखिए ये simili है comparison हो रहा है as from an un-extinguished un-extinguished extinguished मतलब होता है बुझा देना और un-extinguished means जो बुझा हुआ नहीं है हर्थ चूला चूले में आग जलती है अभी तो आप gas पर बनता है आपका खाना या induction पर बनता है लेकिन गाओं में और काफी घरों में शहरों में भी अभी भी अंगी ठी पर या चूले पर खाना बनता है तो वो हर्थ होता है चूला उसमें आग जलाई जाती है उपले जलाई जाती है लगडी जलाई जाती है कोईला जलाई जाता है तो वो चूला जब बुजा नहीं उसकी आग पूरी तर बुजी नहीं तो वो हुआ अन एक्स्टिंग्विष्ट हर्थ जैसे के बिना बुजे हुए चूले से ashes means rock and sparks और चिंगारियां यानि जैसे हवा उड़ा ले जाती है अपने साथ राख को और चिंगारियों को बिना बुजे हुए चूले से वैसे ही my words मेरे शब्दों को among mankind मानवता के बीच क्या करना है scatter यह जो word आया है फैला दो scatter फैला दो पूरी मानवता के बीच मेरे शब्दों को फैला दो जैसे तुम बिना बुझे हुए चूले से राख को और चिंगारियों को फैला देती हो Be through my lips to unawakened earth The trumpet of a prophecy Be बन जाओ through माध्यम से My lips मेरे होटों के मेरे होटों के माध्यम से बन जाओ To किसके लिए? Unawakened बिना जगी हुई यानि कि सोई हुई अर्थ धर्ती के लिए सोई हुई धर्ती के लिए बन जाओ The trumpet तु रही शंकनाद Of a prophecy प्रोफेशी होती है भविश्यवाणी एक भविश्यवाणी का शंकनाद बन जाओ Oh wind, ए हवा If winter comes और ये है वो भविश्यवाणी जो कि सच सावित होती है हमेशा सच सावित होती है क्या है वो भविश्यवाणी? If winter comes यदी जाडा आ गया यदी पतज़ड आ गया Can spring be far behind? तो क्या बसंत्र तू बहुत दूर होगी? अब जब question पॉजिटिव होता है तो उसका आंसर निगेटिव होता है Can spring be far behind? क्या बसंत्र दूर होगी? तो आंसर निगेटिव होगा नहीं, बसंत्र दूर नहीं होगी यदी जाडा आ गया है तो बसंत्र दूर नहीं होगी बसंत्र पास में ही होगी यहाँ winter symbol है बुरे दिनों का, दुर्भाग्य का और यदी इस वक्त आपका दुर्भाग्य चल रहा है इस वक्त आपके बुरे दिन चल रहे हैं तो निश्चे मानिये कि spring दूर नहीं है बसंत्र दूर नहीं है अच्छे दिन भी दूर नहीं है यदी पत्जड है, बुरे दिन है दूर भाग्य है इस समय तो बसंत्र तूर दूर नहीं है और दोनों ही personify किये गए है winter का देख रहे डवलू capital है spring का एस capital है तो winter आ गया है तो spring भी उसके पीछे पीछे आ रहा है यानि वो दूर नहीं है दोनों personify किये गए है खूबसूरत कविता आपको पसंद आई होगी इसके अलावा शेली की कुछ famous points है कुछ आपके syllabus में भी है element जो मैं पहले ही पढ़ा चुकी हूँ o2 skylark है जो इसके बाद पढ़ाऊंगी और इस तंजाज written in dejection near naples उसको भी हम पढ़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद